Good morning student, class ninth हम कर रहे थे चैप्टर नंबर फोर और फोर पॉइंट थ्री एक्सरसाइज। आज हम करेंगे फोर पॉइंट थ्री एक्सरसाइज का question number second. Question number second given है आपके पास, draw the graph of each of the following linear equation in two variables. मतलब हमें क्या करना है, एक ग्राफ ड्रॉ करना है, राइट। किसका? एक linear equation है जिसमें कितने वेरिएबल है, टू, ठीक है। सॉल्यूशन करते वक्त हमेशा याद रखना है कि जब भी हमारे पास इक्वेशन गिवन हो सबसे पहले हम वो लिख लेते हैं। तो इक्वेशन क्या गिवन है हमारे पास, x minus y equals to two. मतलब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के सेकेंड में क्या गिवन है, x minus y equals to two, ये इक्वेशन गिवन है। अब देखिए हम हमेशा क्या करते हैं, x की वैल्यू ही पुटअप करते हैं, तो हमें क्या मिलता है, y। It means x को हम क्या बोलते हैं, x is a independent variable. Variable कितने हैं, दो, x और y। x को हम इंडिपेंडेंट क्यों बोलेंगे, क्योंकि हम मन से वैल्यू ले रहे हैं, हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमें x की कौन सी वैल्यू लेना है। चाहे आप x की प्लेस पे ज़ीरो रखो, वन रखो, टू रखो, माइनस वन रखो, टू रखो, माइनस टू रखो, डजेंट मैटर। मतलब x की वैल्यू हम हमारे मन से लेते हैं, इसलिए इंडिपेंडेंट है, मतलब x आज़ाद है, कोई सी भी वैल्यू वो रख सकता है। क्लियर? इसलिए x को हम क्या बोलेंगे, x is a independent variable. लेकिन y क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल, मतलब किसी पे वो आश्रित है, मतलब किसी पे वो डिपेंड कर रहा है। तो y किस पे डिपेंड करेगा, x पे। तो डेफिनेटली अगर आपके पास कोई इक्वेशन है, हम अगर उस इक्वेशन में x की प्लेस पे कोई वैल्यू पुटअप करते हैं तो डेफिनेटली उसी के अकॉर्डिंग y मिलेगा। जीरो रखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग y मिलेगा, वन रखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग y मिलेगा। मतलब x हम मन से ले रहे हैं, लेकिन y किस पे डिपेंड कर रहा है, x पे। इसलिए हम x को क्या बोलेंगे, x is a independent variable and the y is the dependent variable. Now clear? अब देखिए हमारे पास इक्वेशन क्या गिवन है, x minus y equals to two. हमें किसकी वैल्यू निकालनी रहती है, y की। तो चाहे तो आप x की इक्वेशन को as it is value put up करो और y find करो, या पूरी इक्वेशन को y के इक्वल लेके चले जाओ, राइट। अब देखिए यहाँ पे माइनस वाई राइट साइड आएगा तो काय का हो जाएगा, प्लस का y हो जाएगा, क्लियर। और प्लस टू लेफ्ट साइड आएगा तो काय का हो गया, माइनस का। और यहाँ पहले से क्या था, x। क्लियर हो गया होगा आई थिंक आपको। मैंने क्या करा, x को राइट साइड पहुंचा दिया और टू को लेफ़्ट साइड ले आई। क्यों? क्योंकि इक्वेशन में किसके इक्वल लेके चली गई वाई के? तो देखिए y इक्वल्स टू कितना दिखाई दे रहा है आपको? X minus two. पोजीशन मैंने चेंज कर दी। क्लियर? यहाँ पे इक्वेशन आया होप आपको दिखाई दे रही है। क्लियर? अब हम ड्रॉ बनाएँगे। हमारी इक्वेशन सेट हो गई, हमने सेट कर दी इक्वेशन को। To draw the graph we need at least three solution, मतलब इस इक्वेशन के कम से कम हमें तीन सॉल्यूशन निकालना है ताकि हम उस ग्राफ पेपर पे वो तीन सॉल्यूशन पुटअप करें और एक लाइन ड्रॉ कर दे। मतलब वो जो पॉइंट जहाँ जहाँ मिले हैं उस पॉइंट को मिलाते हुए हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है। ठीक है, at least three solution of the equation. Clear? When अब सबसे पहले हम हमेशा क्या करेंगे, मे बी पॉसिबल जब भी हमारे पास इक्वेशन हो 99.99 हम हमेशा क्या पुटअप करेंगे, सबसे पहले आंख बंद करके x की प्लेस पे ज़ीरो रख दो, राइट। फिर देखेंगे y कितना मिल रहा है, right. When x equals to zero, अब हमने क्या करा, x equals to क्या पुटअप कर दिया, ज़ीरो। तो देखिए ये y है, x की प्लेस पे मैंने ज़ीरो रखा तो कितना आया, y equals to minus two. दिख रहा है कि जब मैं x equals to zero रखूँगी तो y equals to कितना आया, माइनस टू। तो हमेशा याद रखना है कि आपको ये एक ऐसी टेबल बनानी है, राइट, बॉक्स। ये कॉलम मैंने बना ली है जिसमें ये क्या है आपके पास x और ये क्या y। देखो सबसे पहले आपने ज़ीरो लिया तो y कितना मिला, माइनस टू, पुटअप कर दिया, क्लियर। अब x इक्वल्स टू हम क्या ले लेंगे, वन, वन ले लेंगे। तो देखिए ये लिखा y, x की प्लेस पे हमने रखा वन और ये माइनस टू, तो इसमें से वैल्यू माइनस करी तो कितनी आई, माइनस वन। मतलब जब आप x की प्लेस पे वन रख रहे हैं तो y कितना मिल रहा है, माइनस वन। ठीक है, अब एक और हमें रखना है, x की प्लेस पे अब मैं टू रख देती हूँ, राइट। अगर अब मैं टू रख देती हूँ, देखो x की प्लेस पे मैंने टू रखा, यहाँ माइनस टू था तो टू में से टू गया तो क्या मिला, ज़ीरो, मतलब y कितना मिल रहा है, ज़ीरो। कब, जब मैंने x की प्लेस पे क्या रखा, टू, तो y कितना मिल गया मुझे, ज़ीरो। अब जैसे ये तो मैंने सपोज करे x की वैल्यूज ज़ीरो, वन और टू, हो सकता है कोई स्टूडेंट x की प्लेस पे फोर रख दे, कोई फाइव रख दे, कोई थ्री रख दे, तो उससे क्या आपका सॉल्यूशन गलत हो जाएगा? नहीं, बस उससे ये होगा कि आपके आंसर मतलब इसके सॉल्यूशन कुछ और आएंगे। तो देखिए जब भी linear equation in two variable हो तो उसके एक या दो सॉल्यूशन नहीं होते, उसके बहुत सारे सॉल्यूशन होते हैं। तो ये कभी भी आपका आंसर रॉन्ग नहीं होगा।
कब? जब आप अलग अलग डिफरेंट वैल्यू एक्स की सपोज करेंगे, मतलब आप कुछ और भी वैल्यू इसकी सपोज कर सकते हैं। अब हमारे पास तीन सॉल्यूशन मिल गए, राइट। फर्स्ट सॉल्यूशन था ज़ीरो तो माइनस टू, मतलब ज़ीरो रखा था तो माइनस टू मिला था, वन रखा था तो माइनस वन मिला था, टू रखा था तो ज़ीरो मिला था। क्लियर? ये सॉल्यूशन है आपके पास। सो प्लॉट द पॉइंट. अब ये जितने भी पॉइंट है हमें ग्राफ पेपर पे ड्रॉ करना है, ऑन द ग्राफ पेपर. फिर जैसे ही हमें ये पॉइंट ड्रॉ करेंगे, joining this points we get a straight line P Q, तो हमें उसके बाद एक स्ट्रेट लाइन मिल जाएगी। क्लियर? ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ग्राफ पेपर एक लेंगे और ग्राफ पेपर पे सबसे पहले मैंने आपको बताया था एक एक्स एक्सिस होता है और एक वाई एक्सिस होता है, वैसे ही हम यहाँ पे इसको ड्रॉ करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है, दिस एंड दिस. ठीक है, अब देखिए ये आपके लिए क्या रहेगी, हमेशा एक्स एक्सिस रहेगी, ये वाई, या माइनस एक्स लिख सकते हैं या एक्स डैश, एक्स डैश लिखो या minus x, and this is the Y dash और वाई, मतलब ये वाला पार्ट आपका प्लस का वन टू थ्री रहेगा, वाई में ये प्लस का वन टू थ्री, ये एक्स के अपोजिट है, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे जितनी भी वैल्यूज़ है आपकी कैसी रहेगी, माइनस में रहेगी। It means minus one, minus two, minus three, zero से जो स्टार्ट होगी वन टू थ्री वो माइनस में चली जाएगी, और सेम एज इट इज़ ये वाई के अपोजिट है तो यहाँ की भी वैल्यू माइनस में चली जाएगी। फिर अब आप सोच रहे होंगे कि अभी तक तो हमने जो पिछली वीडियो में ग्राफ ड्रॉ करा था वो जीरो से ही स्टार्ट करा था, क्योंकि हमारे पास जो पॉइंट्स मिले थे उसमें माइनस का कोई पॉइंट ही नहीं था, तो हमने एज इट इज़ बस ये वाला प्लॉट ही ग्राफ पे ड्रॉ करा था, राइट। इसीलिए यहाँ पे हमारे पास माइनस में वैल्यू है, इसलिए हमें माइनस वाला पार्ट भी यहाँ दिखाना पड़ेगा। ठीक है, सबसे जो क्रॉस वाला पार्ट होता है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का, उसको हम क्या नाम देते हैं, ज़ीरो। ठीक है, अब ज़ीरो के पास देखो हर ग्राफ पेपर में वन वन सेंटीमीटर के बॉक्सेस बने हुए, आपको नंबरिंग उसी बॉक्सेस पे करनी है इक्वल डिस्टेंस पे। तो ये आपका वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, मतलब यहाँ पे थ्री से बड़ा कोई नंबर है क्या, नहीं है, इसलिए हम तीन तीन तक ही, अगर आपके नंबर मतलब सॉल्यूशन में अगर कोई बड़ी डिजिट हो फोर या फाइव, तो हमें एक लाइन से लेना पड़ेगा one two three four five. ठीक है, वाई एक्सिस पे भी हमने जीरो के नियरेस्ट वन टू थ्री ले लिया, फिर इधर भी माइनस एक्स एक्सिस पे minus one minus two minus three ले लिया इक्वल डिस्टेंस पे, और as it is Y dash पे भी हमने क्या करा, minus one minus two minus three ले लिया। क्लियर? मतलब इस तरीके से हम सबसे पहले पॉइंट डिसाइड कर लेते हैं। ठीक है, एंड देन आफ्टर सबसे पहले हमें ये पॉइंट बताना है, ठीक है? तो x पे ज़ीरो का है, सबसे पहले x axis ये रहा, x axis पे ज़ीरो का है, ये रहा, राइट। अब उस ज़ीरो को हमें कहाँ तक बढ़ाना है? देखो y तक हम बढ़ाते हैं, ज़ीरो को कहाँ तक बढ़ाना है? Y की जो उसकी वैल्यू होगी वो, तो ज़ीरो के साथ वैल्यू कितनी आ रही, माइनस टू। तो अब ज़ीरो को हमें माइनस टू तक का ड्रॉ करना है, मतलब माइनस टू कहाँ पर आ रहा है, ज़ीरो वाली सीध में। अब माइनस टू क्या आ रहा है, ऊपर जाएगा कि नीचे? डेफिनेटली माइनस में वैल्यू है तो कहाँ जाएगी, नीचे। तो आप देख रहे होंगे कि ये वैल्यू यहाँ आ रही है, राइट। मतलब हमारे पास यहाँ आ रही है, मतलब हमारा पॉइंट ये वाला पॉइंट हो जाएगा zero comma minus two, right. मतलब ये पॉइंट हमें क्या मिल गया, ज़ीरो कॉमा माइनस टू, ये वाला पॉइंट, राइट। फर्स्ट पॉइंट मिल गया। सेकेंड पॉइंट है one comma minus one, right. अब x की पोजीशन पे वन कहाँ है, ये रहा। अब इस वन को मुझे कहाँ तक बढ़ाना है, माइनस वन तक। तो देखो इसको नीचे की तरफ बढ़ाया तो ये सेकेंड पॉइंट मिल गया है। सर्कल लगाते जो पॉइंट मिलेगा उस पर हम क्या करेंगे, सर्कल लगाते चलेंगे, राइट। तो ये पॉइंट हो गया आपका वन माइनस वन, मतलब ये पॉइंट पे मिल गया आपको। अब सेकेंड पॉइंट है हमारे पास two comma zero, third point sorry, two comma zero. अब एक्स एक्सिस पे टू का है, ये रहा, राइट। एक्स एक्सिस पे टू यही है ना। अब टू को कहाँ तक हमें बढ़ाना है, ज़ीरो तक। तो देखो एक्स का टू ये रहा, लेकिन वाई ज़ीरो का है इसी लाइन पे, तो ये क्या ऊपर या नीचे जाएगा क्या? नहीं, ये पॉइंट वहीं एज it is ही रहेगा। मतलब आपकी पेंसिल अगर यहाँ टच करके रखिए और आपको ज़ीरो तक बढ़ाना है तो ज़ीरो तो उसी सीध में है, तो बढ़ाने की ज़रूरत ही नहीं। तो आपका थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा। तो ये हो गया आपका टू कॉमा ज़ीरो। अब ये तीन पॉइंट मिल गए, वन टू थ्री। अब तीनों पॉइंट को मिलाते हुए एक आपको लाइन ड्रॉ करना है। तो जैसे ही आप स्केल रखोगे, स्केल रखने के बाद आपको एक लंबी लाइन ड्रॉ करनी है। उस लंबी लाइन को आप क्या नाम दे दोगे, P Q, right. P Q नाम दे दोगे। और इस लाइन, लाइन की इक्वेशन क्या है हमारे पास, क्वेश्चन जो दिया है x minus y equals to two, वो एक छोटे फॉर्म में यहाँ पे आप लिख देंगे। क्लियर? मतलब आपके पास ये लाइन ड्रॉ हो गई। अब आप सोच रहे हो कि ये तो हमने तीन पॉइंट सिलेक्ट करे, अगर किसी बच्चे ने कोई और पॉइंट आ रहा है तो क्या डेफिनेटली वो इसी लाइन पे बिलोंग करेगा क्या? हम आ, देख के चेक कर लेते हैं। एक एग्जांपल मैं बता देती हूँ। X, x minus y equals to two equation है हमारे पास, राइट। अभी तक हमने एक्स की प्लेस पे क्या क्या वैल्यू सपोज करी, ज़ीरो वन टू।
ठीक है, अब अगर हम कुछ और वैल्यू सपोज कर लेते हैं, सपोज मैं x की प्लेस पे थ्री सपोज कर लेती हूँ, तो ये मैंने यहाँ रखा थ्री, राइट, ये minus y equals to two, right, ये थ्री प्लस का टू इधर आया तो काय का हो गया माइनस का, और माइनस का वाई इधर गया तो प्लस का, तो y इक्वल्स टू कितना मिल गया वन। ठीक है, अब x इक्वल्स टू थ्री का है ये रहा, राइट, इसको कहाँ तक ड्रॉ करना है हमें वन तक। तो देखिए यहाँ पे x थ्री को मैंने ऊपर वन तक बढ़ाया तो यहीं आएगा पॉइंट, मतलब इसी लाइन पर आपके आंसर मिलेंगे। लाइन स्ट्रेट तो यही रहेगी, x की वैल्यू आप कुछ भी सपोज करो, आपकी जो स्ट्रेट लाइन आएगी उसी पर आपके सारे सॉल्यूशन मिलेंगे। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे क्या करना है, ग्राफ को ड्रॉ करना है। तो आखिरी में आप लिखेंगे thus the line P Q is required graph of the given equation. और हमें इस क्वेश्चन में क्या करना था, सिर्फ एक ग्राफ ही ड्रॉ करना था जो कि ये रहा। तो आप भी अपनी कॉपी में ग्राफ पेपर में ही यूज़ करते हुए इसको ग्राफ पेपर में ही बनाना है। या तो आप ग्राफ पेपर कॉपी में इसको सॉल्व करो या ग्राफ, ग्राफ पेपर में इसको ड्रॉ करके अपनी मेन कॉपी में पेस्ट कर लो। Thank you.